Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा। मेरे प्यारे बच्चों, यदि अपने इस यूट्यूब चैनल SKM study को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो पहले आप सब्सक्राइब करिए सबसे पहले, और बेल आइकन पर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना है। देखिएगा जो ऑल नोटिफिकेशन यहाँ पे है उसको ऑल ऑन करिएगा, ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मेरे प्यारे बच्चों सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे और आप अपने बोर्ड की तैयारी अच्छे से कर पाएँ। तो आज हम पढ़ने वाले हैं अध्याय तीन, कक्षा दसवीं का, सॉरी कक्षा नौवीं का, क्लास नाइन्थ का, साइंस का chapter three, class ninth chapter three जो हमारा है परमाणु एवं अणु, atoms and molecules पढ़ने वाले हैं। तीसरा चैप्टर है आपका। ओके, सभी वीडियो आपको प्लेलिस्ट में जोड़ी गई है, आप वहां से जाके एक प्यारा सा नोट्स बना सकते हैं वीडियोस को देखकर। तो सबसे पहले जानेंगे कि इस अध्याय में हमें पढ़ना क्या क्या है, किसके बारे में डिस्कशन करना है। तो पहला तो हमें पढ़ना है रासायनिक संयोजन के नियम। पहला टॉपिक क्या पढ़ना है? रासायनिक रासायनिक संयोजन के संयोजन के नियम। पहला आपको ये पढ़ना होगा। दूसरा मैं प्यारे बच्चों आपको पढ़ाऊंगा हेडिंग डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। तीसरा इसमें हम आपको पढ़ाएंगे आधुनिक परमाणु सिद्धांत। आधुनिक आधुनिक परमाणु सिद्धांत। फिर नेक्स्ट मैं प्यारे बच्चों आपको क्या पढ़ाऊंगा, चौथा तो पढ़ाऊंगा परमाणु के बारे में। परमाणु पढ़ेंगे हम लोग, एटम क्या होते हैं। परमाणु के बाद पांचवा मैं आपको बताऊंगा अणु के बारे में। ये अणु मॉलिक्यूल क्या होते हैं। अणु के बारे में आयन। अणु के बाद क्या पढ़ेंगे हम लोग, आयन पढ़ेंगे। फिर उसके बाद आणविक द्रव्यमान पढ़ेंगे। सातवां क्या पढ़ेंगे, आणविक आणविक द्रव्यमान। फिर आठवां में प्यारे बच्चों आपको क्या पढ़ाऊंगा, आठवां आपको पढ़ाऊंगा मूल अवधारणा। मूल अवधारणा। फिर आपको हमें क्या पढ़ना है, फिर प्रतिशत संघटन, नौवां पढ़ना है प्रतिशत संघटन। बस इतने नौ पॉइंट को हम लोग डिस्कशन करेंगे। हर एक पॉइंट जबरदस्त टॉपिक के साथ चलेगा, कोई भी आपको कहीं पर भी दिक्कत नहीं आएगी। और ये हमारा क्लास नाइन्थ का है मेरे प्यारे बच्चों, क्लास नाइन्थ का चैप्टर थ्री साइंस का atoms and molecule Hindi medium वालों के लिए परमाणु एवं अणु। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे मेरे प्यारे बच्चों इसमें रासायनिक संयोजन के नियम, इसके बारे में जानेंगे रासायनिक संयोजन के नियम। रासायनिक संयोजन के नियम अगर हम लोग देखें तो वे नियम जिनके आधार पर विभिन्न तत्व अथवा यौगिक परस्पर संयोग करके नए नए यौगिक बनाते हैं, नए यौगिक बनाते हैं या नए नए यौगिक का निर्माण करते हैं, उसे रासायनिक संयोजन के नियम कहते हैं। ठीक है ना, रासायनिक संयोजन के नियम कहा जाता है। रासायनिक संयोजन के नियम क्या होता है तो याद रखिएगा, वे नियम जिनके आधार पर विभिन्न तत्व अथवा यौगिक परस्पर संयोग करके नए यौगिक का निर्माण करते हैं। तो अगर इसकी परिभाषा कोई बोल दिया तो आप क्या लिखेंगे, तो इसकी परिभाषा लिख देना मेरे प्यारे बच्चों, वे यौगिक या वे नियम, वे नियम जिनके आधार पर, जिनके आधार पर विभिन्न तत्व अथवा यौगिक, विभिन्न तत्व अथवा यौगिक, विभिन्न तत्व अथवा यौगिक परस्पर संयोग करके, परस्पर संयोग करके नए यौगिक का निर्माण करते हैं, नए यौगिक का, नए यौगिक का निर्माण करते हैं, उसे रासायनिक, उसे रासायनिक संयोजन का, संयोजन का नियम कहते हैं। उसे रासायनिक संयोजन का मेरे प्यारे बच्चों क्या कहा जाता है, नियम कहा जाता है। रासायनिक संयोजन देखिए तो निम्नलिखित दो हैं, यहाँ पे निम्नलिखित दो प्रमुख नियम हैं, इसके तो पांच हैं लेकिन हम लोग चार हैं, लेकिन मैं इसमें से हम लोग निम्नलिखित दो ही नियम पढ़ने वाले हैं, जो कि आपके कक्षा नौवीं में सिर्फ दो ही नियम दिया है। बाकी और पढ़ेंगे तो इसके चार से पांच नियम होते हैं। स्थिर अनुपात का नियम होता है, गैलुसैक का गैसीय आयतन नियम होता है, ठीक है ना। लेकिन इसमें हम लोग को दो ही पढ़ना है, ठीक है ना। इसके प्रमुख, इसके प्रमुख, प्रमुख दो नियम हैं। पहला कौन सा नियम है? तो पहला है द्रव्यमान संरक्षण या द्रव्य की अविनाशिता का नियम। द्रव्यमान, द्रव्यमान संरक्षण, संरक्षण या द्रव्य की, द्रव्य की अविनाशिता का नियम, अविनाशिता का नियम। दूसरा मेरे प्यारे बच्चों क्या है? वो है द्रव्य, दूसरा है आपका स्थिर अनुपात का नियम, स्थिर अनुपात का नियम। तीस, दूसरा हमारा क्या है? स्थिर अनुपात का नियम, law of conservation of mass. दूसरा हमारा क्या है? लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रो, यहाँ पे प्रोपोर्शनल, प्रोपोर्शनल, ठीक है ना। तो सबसे पहला हम लोग जानेंगे द्रव्यमान संरक्षण या द्रव्य की अविनाशता का नियम। पहला हमें क्या पढ़ना है? पहला मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पढ़ना है। सबसे पहले हम लोग इसी के बारे में जानेंगे। पहला सबसे पहले हम लोग किसके बारे में जानेंगे मेरे प्यारे बच्चों? द्रव्यमान, द्रव्यमान संरक्षण या द्रव्य की अविनाशता का नियम। अगर द्रव्यमान संरक्षण या द्रव्य की अविनाशता का नियम देखें तो इस नियम का प्रतिपादन, इस नियम का प्रतिपादन रूसी वैज्ञानिक एम वी लोमोनोसोव ने सन सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में किया था। याद रखिएगा, इस नियम का प्रतिपादन रूस के वैज्ञानिक एम वी लोमोनोसोव ने सन सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में किया था। और इस नियम की पुष्टि, यानी कि नियम की पुष्टि जो किए थे वो कौन-कौन किए थे? तो वो दो वैज्ञानिक थे, लेवासी और लैंडोल्ड ने, ठीक है ना। क्या लिखेंगे इसमें? इस नियम का प्रतिपादन, इस नियम का प्रतिपादन रूसी वैज्ञानिक रूसी वैज्ञानिक एम वी एम वी लोमो लोमोनोसोव लोमोनोसोव ने सन सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में ईस्वी में किया था। सन सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में किया था। और इस नियम की पुष्टि और इसकी पुष्टि इसकी पुष्टि लेवासिए लेवासिए एवं लैंडोल्ड लैंडोल्ड ने किया। और इस नियम की पुष्टि किसने किया? लेवासिए और लैंडोल्ड ने किया था। अब यहाँ पे इस नियम के अनुसार, अब हम यहाँ पे मेन मुद्दा जानेंगे, मान खोज तो बता दिए, लेकिन इसके और क्या बताएंगे, तो हेडिंग डालेंगे यहाँ पे इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार, कामा इन्वर्टेड कामा, रासायनिक अभिक्रियाओं में कोई द्रव्य न तो उत्पन्न होता है और न ही नष्ट होता है। ठीक है ना, ये मतलब क्या होता है, द्रव्य अविनाशी होता है, द्रव्य अविनाशी होता है, अविनाशी होती है या होता है, अर्थात द्रव्य को ना तो नष्ट किया जा सकता है ना ही इसे उत्पन्न किया जा सकता है। अर्थात अर्थात रासायनिक रासायनिक अभिक्रिया रासायनिक अभिक्रिया में अभिक्रिया में कोई पदार्थ, रासायनिक अभिक्रिया में कोई पदार्थ या कोई द्रव्य या कोई द्रव्य न तो उत्पन्न होता है न तो नष्ट, न तो उत्पन्न होता है होता है न ही नष्ट होता है। न तो उत्पन्न होता है मेरे प्यारे बच्चों और न ही नष्ट होता है। इसको कहते हैं द्रव्यमान संरक्षण का नियम। अब इस नियम के कुछ पॉइंट हैं, उन पॉइंटों को चलिए देखते हैं कि द्रव्यमान संरक्षण के क्या-क्या हमारे पॉइंट हैं। तो अगर पहला पॉइंट मेरे प्यारे बच्चों देखें, इसमें पहला पॉइंट देखें तो रासायनिक अभिक्रियाओं में पदार्थ का कुल द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है। ठीक है ना, रासायनिक रासायनिक अभिक्रियाओं में अभिक्रियाओं में पदार्थ का कुल द्रव्यमान कुल द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है, अपरिवर्तित रहता है। अपरिवर्तित का मतलब मेरे प्यारे बच्चों क्या हुआ, यानी कि जैसे कि अगर आप कोई भी रिएक्शन करके नया मैटर तैयार करें तो जितना पहले जितने ग्राम लिए थे उतने ही भी बाद में ही उतना ही ग्राम मिलेगा। अर्थात अभिकारक का कुल द्रव्यमान बराबर उत्पाद का कुल द्रव्यमान, अर्थात अभिकारक का अभिकारक का कुल द्रव्यमान बराबर उत्पाद का कुल द्रव्यमान। जितना उत्पाद का द्रव्यमान रहेगा उतने किसका रहेगा मेरे प्यारे बच्चों, उत्पाद का रहेगा, ठीक है ना। दूसरा पॉइंट देखिए तो दूसरा मेरे प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा, यह रासायनिक संयोग का मूलभूत नियम है, यह रासायनिक संयोग का मूलभूत नियम है और इसके आधार पर पदार्थों के मात्रात्मक संबंधों की व्याख्या की जाती है, यानी कितना मात्रा प्रयोग किए थे और कितना प्राप्त हुआ। यह रासायनिक संयोग का मूलभूत नियम है। यह रासायनिक रासायनिक संयोग का मूलभूत नियम होता है होता है, ठीक है ना। अब देखिए कि जैसे कि अगर मान लीजिए मान लीजिए मैंने यहाँ पे एन ए ओ एच मान लीजिए सोडियम प्लस क्लोरीन लिया, एन ए टू और सी एल टू लिया, बराबर क्या बनेगा, टू एन ए सी एल बना। मान लीजिए मैंने सोडियम को लिया पाँच ग्राम, सोडियम कितना लिया पाँच ग्राम, क्लो-, क्लोरीन कितना लिया दो ग्राम, तो एन ए सी एल कितना मिलेगा, पाँच दो सात ग्राम मिलेगा। यानी कि हम कह सकते हैं कि जितना पहले था उतने भी बाद में मिला। तो यही रासायनिक संयोग के नियम का जो प्रथम नियम होता है, द्रव्यमान संरक्षण, जितना पहले था उतना ही बाद में था, यानी कि यह नष्ट नहीं हुआ। ओके, फिर इसका मेरे प्यारे बच्चों दूसरा जो नियम आता है वो कौन सा नियम आता है, स्थिर अनुपात का नियम। दूसरा कौन सा नियम आता है मेरे प्यारे बच्चों, स्थिर अनुपात का नियम। ये स्थिर अनुपात का नियम क्या होता है, तो अगर स्थिर अनुपात का नियम देखें तो स्थिर अनुपात के नियम का प्रतिपादन फ्रांसीसी वैज्ञानिक J L Proust, J L Proust ने सन सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में किया था। और इस नियम के अनुसार प्रत्येक शुद्ध रासायनिक यौगिक में स्थित तत्व एक निश्चित भारात्मक अनुपात में पाए जाते हैं, वो चाहे किसी भी विधि से बनाए या प्राप्त किए जाएं। ठीक है ना। स्थिर अनुपात का नियम क्या होता है, यहाँ पे लिखेंगे कि इस नियम का, इस नियम का प्रतिपादन, प्रतिपादन फ्रांसीसी वैज्ञानिक, फ्रांसीसी वैज्ञानिक जे एल प्राउस्ट ने सन सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में, सन सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में किया था, किया था। इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार यानी कि जो हमारा ये नियम होता है रासायनिक संयोग का नियम, इस नियम के अनुसार यानी कि हमारे इन्होंने क्या बताया था, ठीक है ना। तो प्रत्येक रासायनिक यौगिक चाहे जिस विधि से या बनाया प्राप्त किया जाए, सभी में तत्वों का द्रव्यमान एक निश्चित अनुपात में संयुक्त होता है। यहाँ पे क्या लिखेंगे मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखेंगे प्रत्येक रासायनिक यौगिक, प्रत्येक रासायनिक यौगिक चाहे जिस विधि से, जिस विधि से बनाया या प्राप्त किया जाए, प्राप्त किया जाए, सभी में, सभी में तत्वों के द्रव्यमान, तत्वों के द्रव्यमान एक निश्चित अनुपात में, एक निश्चित अनुपात में, एक निश्चित अनुपात में संयुक्त होते हैं। एक निश्चित अनुपात में क्या होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, संयुक्त होते हैं। ओके, जैसे कि अगर हम लोग देखें जो जल होता है, जो जल होता है हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन का यौगिक है। जल यानी कि एच टू ओ, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन का, एवं ऑक्सीजन का यौगिक यौगिक होता है। जल किसका यौगिक होता है? हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन का। इसे नदी, कुआं, समुद्र कहीं से भी प्राप्त किया जाता है, परंतु जल के प्रत्येक भाग या नमूने में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना रहेगा? एक अनुपाते आठ ही रहेगा, याद रखिए। अब वो चाहे हमारा जल कहाँ का हो, जल में हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन के यौगिक का अनुपात होता है। अब वो जल चाहे कुआं का हो, चाहे कहाँ का हो, कुआं का हो या नदी का हो या नाले का हो, या फिर हम बात करेंगे समुद्र में, सभी में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो अनुपात रहता है एक अनुपात आठ में क्या रहते हैं? संयुक्त रहते हैं। ओके, ये आप याद रखिएगा मेरे प्यारे बच्चों। और अगले हम लोग लेक्चर में जानेंगे डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। तो ये हमारा क्लास नाइन्थ साइंस का चैप्टर थ्री है मेरे प्यारे बच्चों, परमाणु एवं अणु, atoms and molecule. ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, take care, bye bye, love you.